हेलो दोस्तों, नमस्कार। मौसम तक राजस्थान DRT channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। आइए दोस्तों बात करते हैं राजस्थान की मौसम पूर्वानुमान की कि आने वाले 24 घंटों के अंदर राजस्थान में कैसा रहने वाला है मौसम और किन किन सिस्टमों के प्रभाव से देखा जाए तो सितंबर के दूसरे और तीसरे सप्ताह में राजस्थान में बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं और राजस्थान के किन किन इलाकों में होने वाली है भारी बारिश की गतिविधियां, ये संपूर्ण जानकारी आपको इसी वीडियो में दी जाएगी। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखें और यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए दोस्तों सर्वप्रथम बात करते हैं संपूर्ण भारत पर बने मौसमी सिस्टमों की। मौसमी सिस्टमों की बात करें तो एक निम्न दबाव का क्षेत्र लो प्रेशर एरिया देखा जाए तो वर्तमान में बंगाल की खाड़ी के मध्य भागों के आसपास केंद्रित हैं और इसी के प्रभाव से आने वाले एक सप्ताह में देखा जाए तो संपूर्ण दक्षिणी प्रायद्वीपीय भारत और मध्य भारत का मौसम प्रभावित होने वाला है। और एक अन्य सर्कुलेशन की बात करें तो वर्तमान में देखा जाए तो केरल के तटीय भागों के आसपास बना हुआ है। इसी के प्रभाव से दक्षिणी प्रायद्वीपीय और महाराष्ट्र और गुजरात के कई इलाकों में भी भारी बारिश की गतिविधियां इन दोनों सिस्टमों के प्रभाव से महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और गुजरात के इलाकों में बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। बारिश की गतिविधियों की बात करें तो 8 सितंबर से यानी 7 सितंबर 8 सितंबर से ये तटीय भागों को प्रभावित करना शुरू कर देगा। सर्वप्रथम आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, गुजरात के कई इलाकों में और मध्य प्रदेश सहित दक्षिणी राजस्थान के कई इलाकों में इन्हीं सिस्टमों के प्रभाव से आपको भारी बारिश की गतिविधियां तो छत्तीसगढ़, उड़ीसा के कई इलाकों में भी मूसलाधार बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। और उत्तर प्रदेश, बिहार, उत्तरी राजस्थान सहित पंजाब, हरियाणा के इलाकों की बात करें तो इन सिस्टमों के प्रभाव से कहीं की खंड बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। सिस्टम के ट्रैक की बात करें तो ये उत्तर पश्चिमी दिशा में आगे बढ़ते हुए महाराष्ट्र व गुजरात के दक्षिणी भागों के आसपास इन दोनों सिस्टमों का मर्ज होना संभावित है, जिसके प्रभाव से गुजरात, महाराष्ट्र के कई इलाकों में और मध्य प्रदेश के दक्षिणी इलाकों में आपको भारी बारिश की गतिविधियां तो गुजरात सहित राजस्थान के दक्षिणी इलाकों में भी कहीं कहीं भारी बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं, क्योंकि इन सिस्टमों का इन क्षेत्रों में 24 से 48 घंटों तक रुकने की संभावना है, जिसके प्रभाव से इन क्षेत्रों में भारी से अति भारी बारिश की गतिविधियां भी कई इलाकों में देखने को मिल सकती हैं। उसी समय देखा जाए उत्तरी बंगाल की खाड़ी के आसपास एक सर्कुलेशन, उसके बाद लो प्रेशर एरिया और वेलमार्क लो प्रेशर एरिया के रूप में उत्तर दिशा में आगे, उत्तर पश्चिमी दिशा में आगे बढ़ते हुए देखा जाए उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश के कई इलाकों में भी उस सिस्टम के प्रभाव से आपको भारी बारिश की गतिविधियां 12 से लगाकर 15 सितंबर के मध्य देखने को मिल सकती हैं। और राजस्थान के इलाकों की बात करें तो पूर्वी और मध्य और दक्षिणी राजस्थान के कई इलाकों में भी इन्हीं सिस्टमों के प्रभाव से और मानसून ट्रफ के रूप में कहीं की भारी बारिश की गतिविधियां तो एक दो इलाकों में अति भारी बारिश की गतिविधियां 10 सितंबर से लगाकर 17-18 सितंबर के मध्य देखने को मिल सकती हैं। वर्तमान में देखा जाए तो आने वाले 24 घंटों के लिए एक एंटी साइक्लोन विकसित हो चुका है। इसकी वर्तमान में स्थिति की बात करें तो उत्तरी राजस्थान के आसपास बना हुआ है और इसी के प्रभाव से देखा जाए तो वर्तमान में देखा जाए तो पंजाब, हरियाणा सहित राजस्थान के कई इलाकों में आने वाले 24 घंटों के अंदर मौसम मुख्यतः शुष्क देखने को मिलेगा।
क्योंकि वर्तमान में इसी सिस्टम के प्रभाव से पश्चिमी दिशा से आने वाली शुष्क हवा का प्रभाव देखने को मिल रहा है। विशेषतः देखा जाए तो पश्चिमी गुजरात के कई इलाकों में और राजस्थान के संपूर्ण इलाकों में देखा जाए तो आने वाले 24 घंटों के अंदर मुख्यतः मौसम शुष्क देखने को मिलेगा और पूर्वी राजस्थान के कई इलाकों में हल्की तो कहीं की खंड बारिश की गतिविधियां उदयपुर संभाग और कोटा संभाग में जरूर देखने को मिल सकती हैं, क्योंकि इन इलाकों में देखा जाए तो बंगाल की खाड़ी से आने वाली नम हवाएं लगातार देखने को मिल रही हैं, जिसके प्रभाव से इन क्षेत्रों में बारिश की गतिविधियां हो सकती हैं। बाकी देखा जाए तो राजस्थान के पश्चिमी इलाकों में आने वाले 24 से 48 घंटों के अंदर देखा जाए उत्तर पश्चिमी इलाकों में मौसम मुख्यतः शुष्क देखने को मिलेगा। 11 सितंबर की बात करें तो मानसूनी सिस्टमों का किस प्रकार से ट्रैक रहने वाला है और क्या स्थिति रहने वाली है। 11 सितंबर के आसपास देखा जाए तो बंगाल की खाड़ी के उत्तरी इलाकों पर बने सिस्टम को एक वेलमार्क लो प्रेशर एरिया के रूप में पश्चिम बंगाल के आसपास अवस्थित रहने की संभावना है। और वर्तमान में बंगाल की खाड़ी और अरब सागर में बने सिस्टमों के प्रभाव से देखा जाए तो एक लो प्रेशर एरिया के रूप में गुजरात के दक्षिणी भागों के आसपास रहने की संभावना है, जिसके प्रभाव से गुजरात, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के कई इलाकों में बाढ़ जैसे हालात आने वाले दूसरे सप्ताह के अंत में और तीसरे सप्ताह की शुरुआत में आपको देखने को मिल सकते हैं। और कहीं की भारी बारिश की गतिविधियां तो एक दो इलाकों में अति भारी बारिश की गतिविधियां महाराष्ट्र के कई इलाकों में और गुजरात के दक्षिणी इलाकों में आपको देखने को मिल सकती हैं। और राजस्थान के इलाकों की बात करें तो दक्षिणी इलाकों में राजस्थान के कई इलाकों में भी भारी बारिश की गतिविधियां, तो पूर्वी इलाकों में कहीं की मध्यम से तेज तो कुछ इलाकों में मूसलाधार या अति भारी बारिश की गतिविधियां भी देखने को मिल सकती हैं। विशेषतः देखा जाए तो पाकिस्तान के बॉर्डर से इलाकों में मौसम की बारिश की गतिविधियां बिल्कुल कम देखने को मिलेगी और कहीं की खंड तो कहीं की तेज या मूसलाधार बारिश की गतिविधियां इन क्षेत्रों में भी इस समय संभावित हैं। उसी समय देखा जाए तो पाकिस्तान के आसपास एक एंटी साइक्लोन विकसित होने की संभावना है, जिसके कारण राजस्थान के पश्चिमी इलाकों में बारिश की गतिविधियों में कमी देखने को मिल सकती है। आने वाले 24 घंटों के अंदर देखा जाए तो संपूर्ण भारत में किस प्रकार का मौसम रहने वाला है GFS model के अनुसार। विशेषतः देखा जाए अरब सागर और बंगाल की खाड़ी में लगातार मानसून सक्रिय नजर आ रहा है और अंडमान निकोबार द्वीप समूह के आसपास कहीं की भारी बारिश की गतिविधियां तो एक दो इलाकों में अति भारी बारिश की गतिविधियां इन क्षेत्रों में देखने को मिल सकती हैं। केरल व कर्नाटक के कई इलाकों में और महाराष्ट्र के दक्षिणी इलाकों की बात करें तो इन क्षेत्रों में भी आने वाले 24 घंटों के अंदर मध्यम से तेज तो कुछ इलाकों में अति भारी बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं, क्योंकि वर्तमान में देखा जाए तो दोनों मौसमी सिस्टम इन्हीं इलाकों में केंद्रित हैं, जिसके प्रभाव से इन क्षेत्रों में बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। और मानसून ट्रफ दक्षिणायन होने के साथ साथ देखा जाए तो पूर्वोत्तर भारत में भी बारिश की गतिविधियां लगातार देखने को मिल रही हैं और कहीं की मध्यम से तेज तो बिहार के कई इलाकों में, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ के उत्तरी इलाकों की बात करें तो झारखंड के कई इलाकों में भी भारी बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। राजस्थान के अरावली क्षेत्रों की बात करें, विशेषतः सिरोही, उदयपुर, राजसमंद के इलाकों में कहीं की हल्की बारिश की गतिविधियां आने वाले 24 घंटों के अंदर संभावित हैं। इन क्षेत्रों की बात करें तो इन क्षेत्रों में हवा की गति बिल्कुल कम रहने की संभावना है और कोई विशेष मानसूनी गतिविधियां इन क्षेत्रों में संभावित नहीं है। आने वाले 24 घंटों के अंदर देखा जाए तो वर्तमान में संपूर्ण भारत की किस प्रकार की सैटेलाइट इमेज बनी हुई है। सैटेलाइट इमेज की बात करें तो दक्षिणी प्रायद्वीपीय भारत और बंगाल की खाड़ी और अरब सागर में लगातार सक्रियता देखने को मिल रही है और इन्हीं क्षेत्रों में लगातार बादलों का जमावड़ा देखने को मिल रहा है और कहीं की मध्यम से तेज तो कुछ इलाकों में भारी बारिश की गतिविधियां लगातार इन क्षेत्रों में जारी हैं। बाकी उत्तर पश्चिमी भारत की बात करें तो इन क्षेत्रों में मौसम मुख्यतः शुष्क देखने को मिल रहा है, क्योंकि वर्तमान में इन्हीं इलाकों पर एंटी साइक्लोनिक सक्रिय हैं। आने वाले 24 घंटों के बाद से इन एंटी साइक्लोन का प्रभाव आपको कम देखने को मिलेगा और धीरे धीरे देखा जाए पश्चिमी दिशा में आगे बढ़ जाएगा और बंगाल की खाड़ी से आने वाली नम हवाएं इन्हीं जगह अपना जगह ले लेगी, जिसके प्रभाव से राजस्थान के कई इलाकों में और गुजरात सहित पंजाब हरियाणा के कई इलाकों में भी आने वाले समय में बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। राजस्थान की बात करें तो आने वाले 24 घंटों के अंदर किस प्रकार की बारिश की गतिविधियां रहने वाली हैं। विशेषतः देखा जाए तो आने वाले 24 घंटों के अंदर राजस्थान के दक्षिणी इलाकों में हल्की बारिश की गतिविधियां संभावित हैं। विशेषतः सिरोही, राजसमंद, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा और कोटा संभाग के कई इलाकों में खंड बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। बाकी संपूर्ण राजस्थान में मौसम मुख्यतः आने वाले 24 घंटों के अंदर आपको शुष्क देखने को मिलेगा। एक दो इलाकों में हल्की बारिश की गतिविधियां या खंड बारिश की गतिविधियां जरूर देखने को मिल सकती हैं उत्तरी राजस्थान के आसपास, क्योंकि वर्तमान में देखा जाए तो NWD के प्रभाव से देखा जाए तो इन क्षेत्रों में वर्तमान में नमी मौजूद होने के कारण बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। बाकी संपूर्ण राजस्थान की बात करें तो हवा की गति बिल्कुल कम रहने की संभावना है और उमस या तापमान में बढ़ोतरी के साथ दो संपूर्ण इलाकों में 1-2 डिग्री सेल्सियस तापमान की बढ़ोतरी की संभावना है और उमस जैसा माहौल रहने की संभावना है। वर्तमान में देखा जाए तो राजस्थान के कई इलाकों में भी फसलें अपनी जलने की कगार पर हैं और आने वाले 2 दिन देखा जाए तो उन फसलों के लिए बहुत मुश्किल देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि विभिन्न दिशाओं से चलने वाली हवाएं, गर्म हवाएं चलने की संभावना है, जिसके प्रभाव से उन फसलों को नुकसान हो सकता है। तो दोस्तों आने वाले 24 घंटों के बाद से 24 से 48 घंटों के बाद से राजस्थान के कई इलाकों में, पूर्वी इलाकों में मानसून सक्रिय होने की संभावना है और 24 से 72 घंटों के मध्य देखा जाए तो संपूर्ण राजस्थान के कई इलाकों में हल्की खंड तो कहीं की तेज या मूसलाधार बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। तो दोस्तों मौसम तक राजस्थान DRT channel पर अब के लिए इतना ही। Thank you दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।